बात करते हैं ब्रिश्यक राशी की, जो ब्रिश्यक राशी के जाए तक हैं, आज आपने पिता के मार दर्शन में धनलाप अरचित करेंगे, निया रुजगार मिलने की संप होना बन रही है। नौकरी तयाद से लाब मिलेगा, पुराने कारियों से लाब मिलेगा, रियल स्टेट में अगर पूजी निवेस करते हैं ता आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, भाई बहनों का सुख मिलेगा, भूमी बहन के निर्मार से धनलाब होगा, रोग और सत्रो परास्त होंगे, पिता का सुख मिलेगा, परिवारिक किस्ते शांदार होगी, माता का सुख मिलेगा, आपको कर्जे से मुक्ती मिलेगी, शौधानी क्या बरत्नी है, निगेटिव थाट के लोगों से दूर रहना आपके लिए अच्छा रहेगा, उपाय क्या करना, बंदरों को भुना हुआ चना और गुड़ यरुख खिला में, और भगवान भुले नात के अरादना करे, ओम नमस्षिवाय मंत्र का कम से कम तीन माला जब करे, आज आपके लिए शुबंक है, आठ सुबंक है, लाल, लक्मिटर अच्छे, हरे क्रिश्न, ओम जैंती, मंगला काली, भद्रकाली, कपा आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आज हम आपसे बात करेंगे, कि आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जब कैसे करेंगे, जब करने साब को क्या लाप मिलेगा, पंचांगों के बारे में बताएंगे कि पंचांग की क्या इसती है, शुर्योदय कब होगा, शुर्यास्त करते हैं आज के महामंत्र के कि आज का महामंत्र है और तुन्ड महाकाय सूरे कोटी शंप्रवा निर्विग्नम कुरुमे देव शर्वकारे शुशर्वदा यह जो महमंत्र है पर्थम पुझ्य भगवानशरी गड़ेश्री का है अगर आप भगवानशरी गड़ेश्री की आराधना करते हैं तो आपका सारा कारे निर्विग्न करते हैं तो भगवानशरी गड़ेश्र को कहते हैं और यह मददगार होते हैं प्रतिपल आपकी मदद करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब आईये हम बात करते हैं आज के पंचांग की आज है 24 जुलाई 2024 दिन है बुद्धवार तित्थी है तिरतिया सद्विसा नचत्र है विष्टी करण है सुर्यों दे हुचुक है सबेरे 5 बच 30 मिनट पर सुर्यास्त होगा साम को 7 बच के 16 मिनट पर चंद्रवार है का कुम राशी में और सुम मुहूर्ट आज नहीं है इसलिए खरिदारी ताथ करने से बच्चे है राहुकाल है दो पहर 12 बच के 27 मिनट से लेके दो पहर 2 बच के 9 मिनट तक रहेगा उत्तर दिशा का दिशाशूल है आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा नहीं करना है लेकि लगता है यात्रा पूर निर्धारित है आप क्या करें कि एक दिन पूर सुम मुहूर्ट में प्रस्थान निकाल के तब करें आपके लिए अच्छा रहेगा आज खरिदारी के लिए कोई सुमुहूर्ट नहीं है तो कोई भी नियाकार शुरुआत करने से बच्चे है दिशाशूल में यात्रा एक दम न करें इस बात का भी ध्यान रखना आपको और राहुकाल में कोई भी नियाकार न करें अब आईए हम बात करते हैं 12 राश्यों की बारे में एक हैसकी 12 राश्या क्या काती है कौन भी देश जाएगा किसको सरकारी नोकरी मिलेगी किसके घर में किलकारी गुजेगी किसके घर में साहनाई बजेगी आयात नर्यात सक किसको अधन मिलेगा और उच्पत प्राप्त करेगा किसकी राजनेती किस सती कैसी होगी परिबारी किस सती कैसी होगी सारी बात बताएंगे किस रंग के परियूख करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी साधानी क्या बढ़ते उपाय क्या करें आईए आशे शेशे.